कि अ कि हैं और है विए ऑफने है एलो गाईज कैसे हैं आप सबी लोग स्वागत है आपका मारे चैनल में जिसका नाम है सक्सिस मंच आप लोग बहुत अच्छे से हुंगे और आप लोग की तैयारी आइटींग बहुत ही अच्छी चल रही होगी जैसे कि हमारी वीडियो में लोग को शो हो रहा है जीस पेपर वन का पॉइंट नंबर नाइन हम लोग आप लोग के लिए लेकर आए हैं और इसका पीडिया फी प्रोवाइड होगा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और सक्सेस्मांच पेज बेग इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ ह समाजिक सब्सक्राइब कर लेक्स मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं प्लीज मेरे चैनल को को सबस्क्राइब कर लेजिए और इसको शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा क्योंकि आप लोगों के जैसे ही और भी ऐसे एस्पिरेंट्स है जिनको ऐसी वीडियो की जरूरत है और पूरा मटीरियल कहीं हिंदी मीडिया में अच्छे से उपलब नहीं है इसके लिए मैं अपना पूरा प्रयास क देने की कोशिश कर रही हूं कि आप लोगों को बेस्ट मटीरियल यहां प्रोवाइड हो सके और टाइम टू टाइम में यहां पर आपको करेंट से भी रिलेट करके बताऊंगी और जो भी हमारे न्यूस में चीज़े चल रही है वो भी हम साथ में करेंगी एक पास थोड़ लोग शुरू करते हैं समाजिक शशकतिकरन सामप्रदाइकता छेत्रवाद धर्मिर्पेक्ष का पार्ट नंबर 4 हम लोग कर रहे थे सामप्रदाइकता एक बार हम कोई क्रिवीजन कर लेते हैं यह लेगा थे इसमें तीन टॉपिक यह आर्थ घटक और तत्व फिर समाजिक दिया हुआ है description एक एक वीडियो लाइन से आप लोग को दी हुई है वहाँ जाके पूरी list फॉलो कर सकते हैं आप लोग वो मेरे हर एक वीडियो के playlist में होता है नीचे जो description दिया हुआ है उसमें GS paper 1, GS paper 4 और जो भी आपसे related वीडियो से सारी वहाँ पर नीचे दी हुई है यह प्रयास और सुझाव यह दौपिक ने रह गय थे ंसमें यह 2 टॉपिक के पड़ने के लिए तो चलिया आज हम आगे देखते हैं 49 वुके станफंच में क्या सुचहा हो सकते हैं निपटने के क्या सुचहन उन मैंने दो पार्ट में डिवाइट कर रखा लक जाल एक होगा दीरकन कालिक सुचहा यह बात करेंगे जो हम उसी समय क्या कदम अजब सकते हैं 사ampradayta recommand due परकार सचाव करें अलपकालिक और दीक कालिक पह-लपकालिक का मतलब होता है कि जो जो नीच पर वए तो हम् a dzi actual time क्या कदम सकते हैं इसल्ड़ा क्या कदम सकते हैं वम् a पर यहोजाते हैं जो उसका कारण है उस पर चोट करें उससे उसको ठीक करें तो इसके विवरंड जो है इसका डिटेलस में अब हम आगे पड़ेंगे चलिए देखते हैं पहला अल्प-कालिक सुझाओ इसमें पहला है मीडिया का सकारात्मक प्रियोग तो मीडिया की सकारात्मक प्रियोग में किसी भी तनापूर्ण इस्थिती में मीडिया का प्रियोग इस प्रकार करना चाहिए कि वह कभी भी जैसे कि कहीं सामप्रदाइक दंगे हो रहे हैं तो मीडिया का प्रियोग इस प्रक तो जो भी दंगे हो रहे हैं उसको और फैलाएं नहीं उसको और भी जैसे कि हिंदू-मुसलिम में अगर ही हो रहा है कुछ लड़ाई जगड़ा हो रहा है तो उसको दबाने की कोशिश करें तनाव कम करने की कोशिश करें इसके साथ ही मीडिया का ऐसा एक दायत्व होना चाहिए कि वे अक्रामक जो नेता है उसके बयानों के इस्थान पर उन धार्मिक नेताओं के बयान को प्रसारित करें जो सामप्रदाइक तनावों के विरुध विचार व्यक्त करते हों मीन्स कि आपको समझ में आ गया होगा कि बहुत जादी घटिया जो और जो खराब सोच होती है जो बयान बाजी होती है एक पर्टिकुलर धर्म के प्रती उनको ना उजागर करके जो धार्मिक सोच होती है जिससे सामप्रदाइक एक ताब वनी रह सकती है उन सोचों को ज्य से पहले यह प्रियास किया जाना चाहिए कि पुलिस कारवाई तथा जो धारा 144 होती है कर्फियों होते हैं जैसे प्रियास से हिंसा को व्यापक होने से रोका जा सके मतलब कि यह सब जो पुलिस कारवाई की जाए या कोई धारा लगाई जाती है या कर्फियों लगाया जा मतलब फैलाने से रोकना चाहिए जिससे और धार्मिक जो जगड़े हैं वो और बढ़ जाए नेक्स तम बात करेंगे प्रात्मिक कदम की तो इसके अंतरकत आता है अगर कहीं भी दंगे हो रहे हैं तो पुलिस्त कारेवाही तो करनी चाहिए जैसे कर्फियो लगाना चाहिए कर्या हुआ है और जिस रखने में निख जा गों बात्म भाति भी फैल के प्ला गोगे तो जपने कि दंगर उपकषन है वे दंगे एक को आपने कढ़ना चाहिए उनको अपने कफन कोई दे नहीं दे ना चाहिए तो उनको वापस लेना चाहिए जिससे इस दंगो को उसी समय रोका जा सके और यहां पर ऐसा करने के लिए इस समस्या को हल करने के लिए वहां के स्थानिय मीडिया और स्वह से वी संस्थाओं के भी वहां पर मदद ली जा सकती है इसके बाजूत अगर यदी कटरपंती शांत नहीं होते हैं वो अपने उसी जो उनकी घटिया हरकते हैं उसी में लगे रहते हैं तो उन्हें हिरासत में लेकर कटोर नंड की भी कारवाई हां पर करने चाहिए संप्रदाई वक्तव्य पर रोक किसी भी सार्वजनिक सभा में या ऐसी किसी सभा में ऐसे वक्तव्य पर रोक लगाई जानी चाहिए जो एक संप्रदाई को दूसरे संप्रदाई से अच्छा या बुरा साबित करता हो या फिर किसी संप्रदाई के लोगों के मन में तुलनात्मक या अक्राक्मक की भावनागर पैदा करता हो ऐसे कोई हमारी जो इंटिया है वहां वक्तव्य की स्वतंतरता दी गई है कि हम लोग बोलने की स्वतंतरता है सभा करने की स्वतंतरता है लेकिन ऐसा कहीं भी पर उसी टाइम रोक लगाने चाहिए ये शौट टम सुझावों के अंदर आप लेख सकते हैं नेक्स्ट धार्मिक संस्थाओं में विद्वेश्पूर्ण विचारों पर रोक लागाने चाहिए कोई भी धार्मिक संस्था हो उसमें अगर ऐसे वक्तव्य दिये जा रहे हैं त कि धार्मिक सभा में समाज या राजनीती से संबंदित जो भी विद्वेश्पूर्ण अगर विचार प्रसूत करता है कोई पर्टिकुलर व्यक्ति कोई संस्था तो उसे उसी समय रोक महापा लगाने चाहिए वो धार्मिक संस्था ही क्यों नहों लेकिन उसे बिल्कुल भ प्रादकी इश्रुने में आये गा यहां पर नेक्स्ट झिला प्रशाशन में मुख्य अधिकारी की भूमिका जब भी कोई सामप्रस्दाइक तनाव होता है साम्प्रदाइक हिंसा होती है तो उस समय वहां का जिला प्रशाशन के जो सभी प्रमुक अधिकारी है जो अफसर है वो ऐसे होने चाहिए जो साम्प्रदाइक पूर्वा ग्रहों से ग्रस्त ना हो Means कि उन्हें particular पहले से दिमाग में ऐसा ना बेठा हो कि यह particular धर्म ऐसा है मैं इसका साथ दूँगा या particular मैं इस धर्म से हूँ इसलिए मैं इस धर्म का साथ दूँगा चाहे वो दूसरा वाला धर्म गलत हो या सही हो उससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता तो ऐसे जिला प्रसाशन जो मुख्य अधिकारी हो ऐसे नहीं होने चाहिए जिले में जिससे इस टाइप का उनके अंदर पहले से ही माइंड सेट ऐसा बना हो कि को एक परटिकूलर धर्म की तरफ उनका जुकाव हो तो अलपकालिक सुझाओं में यह सब आप अपने answer asking में Quote कर सकते हैं ओने कम बात करेंगी दीरकालिक सुझाओं की की तो हम और हम यह पर्टिकूलर कदम और अगर आगे की गिए 10-20 सालों की बात लेकर चलते हैं और इस पर काम करते हैं तो काफी हट तक सांप्रदायकता की समस्या को सुलजाने में मदद मिल सकती है तो इसमें हम पहला पॉइंट लिखेंगे सांप्रदायक सद्भावना में व्रधी शामप्रदाईक तनाव होता है उसको रोकने में सबसे अच्छा उपाय होता है शामप्रदाईक तरनसद्भावना में ब्रदी इसके लिए बहुत आवश्यक होता है कि दोनों समुदाई में आपसी समभाध हो कोई भी अगर मन मुटाग हो करवाहट हो तो जो भी समुदाय में हो वो आपस में बैटके बादचीत करें बादचीत से उसका हल निकालें विद्यार्तियों के माध्यम से तथा स्वेफ सेवी संगठन जो होते हैं उनके माध्यम से उनकी पहल पर धीरे-धीरे इस समवाद विक्सित किया जा सकता है विद्यार्तियों अदा कर सकते हैं इसको हल करने में कि उनका माइन से इतना जधा दा कर सकते है तो एक मेजर रोल कर सकते들 यहाँ पर एक धर्म को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए उनके उत्सवों में जब अगर किसी पर्टिकुलर धम का उत्सव होता है तो उसमें उत्सवों को उत्सव मनाना चाहिए और अगर इस दिशा में कदम उठाए जाते हैं तो सामप्रदाइकता सद्भाव को बढ़ा उसको मीडिया में लाना चाहिए उसको सब के सामने प्रकाश में लाना चाहिए ताकि सम प्रदाइक सद्भा के इस्थिति बन सके लोगों में जागरूकता आ प्रात्मिक सिख्षा का पाठ्थिक्रम। इसके बाद उन लोग को ये भी महसूस कराया जाना चाहिए किός धर्मिक सीमा तक अवश्य महतिपून होता है परंतु कोई भी मनश्य जो होता है उसको आर्थिक, सामाजिक और राजनेतिक जीवन पर अधिक ध्यान देना चाहिए ना कि धर्म को धर्म जहां तक जरूर है सरफ वहां तक अपने को यूज करना चाहिए पर हमारा वास्तेविक जीवन होता है, इसे मुलियों के विकास से व्यक्ती का वर्तमान भाविश भी सुधर सकता है क्योंकि नीव जो होती है वो सिक्षा से पढ़ती है और प्रात्मिक सिक्षा में अगर ऐसी सिक्षा बच्चों को दे दी जाए जो कि हमारी भावी पेड़ी होते है कि सामप्रदाइक सद्भावना क्या होती है तो उसमें उनके अंदर सामप्रदाइक्ता के जो तनाव होता है जो बीज होता है वीजह अरूपर नहीं हो पाएगा नेक्स हम बात करेंगे सिक्षा का सारभामि कराने विज्ञानिक विकास सामप्रदाइक ता कि जब इस्थिती होती है वो ऐसी भावनाएं होती है वो ऐसी इस्थिती में उत्पन्ग होती है जब विक्ति का जो बौधी किस्तर है और तार्की किस्तर है जो उनों ही निम्निस्तर का हो अतला कि उसके सोचने समझने की चमता उतनी नहों लोगों ने जो वे अपने जीवन के जो बिभिन संदर्व हैं जो बिभिन बातें हैं उसका अगर वैज्यानिक और तारखिक चिंतन नहीं करता है तो सामप्रदाईक तनाव के स्थिति हां ज्यादा उत्पन हो सकती है जो प्रात्मिक सिक्षा है नॉर्मल सिक्षा जो हमारी सिकेंडरी स्कूल की सिक्षा है वहां भी सर्भॉमिकरन होना चाहिए सिक्षा का उसके सासत वैज्ञानिक मनुवर्ती का भी विकास होना चाहिए ताकि लोग चिंतन कर सकें जो भी बात बोली जाती है उसे एस इट इस ना स्विकार करके उस पर मन हो जाएगा नेक्स हम बात करेंगे समुचित आर्थिक विकास का जब आभाव होता है तो वो एक पर्टिकुलर व्यक्ति या समाज में बेचैनी उत्पन करता है और वही बेचैनी सामप्रदाइक्ता का रूप ले लेती है यदि प्रतियक व्यक्ति को समुचित आर्थिक या स समाजिक विकास के अफसर दिये जाएंगे तो ना तो सम्प्रदाइक्ता के उनके मन में विचार ही उत्पन होंगे और ना ही उनके पास सम्प्रदाइक घटनाओं में भाग लेने के लिए समय होगा प्रतियक व्यक्ति अपने तथा समाज के आर्थिक विकास के प्रकलिया म संगन लहेगा मतलब कि वो उसमें इंगेज रहेगा कि मुझे समाज का अपना और अपने राष्ट का आर्थिक विकास करना है और यह हमारी मूलभूत जो प्राथमिक्ता है वो होनी चाहिए सामप्रदाइक्ता के निर्वाडन है तो गरीबी और बेरोजगारी का यथा शीग समान नागरिक सही तक किसी भी एक पर्टिकुलर देश में बहुत ही जरूरी और वांचनी इस्थिती होती है एक देश में जो व्यक्ति रहता है व्यक्तियों के लिए एक जैसा कानून होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए कि पर्टिकुलर अगर वो अमीर व्यक्ति है या इस धर्म का व्यक्ति है इस जाती का व्यक्ति है तो इसके लिए धर्म अलग होगा और ये दूसरी जाती का व्यक्ति है या गरीव व्यक्ति है तो इसके लिए कानून अलग होगा और ये जो कानून होना चाहिए संद्रचनात्मक भेदभाव के वल उन्हीं के प्रती होना चाहिए जो किसी सामाजिक कारणों से अन्यायपूर्ण इस्थिती में रहने के लिए अभिशप्त रहे हो अगर कहीं पे भी समाजिक जो हमारा कल्चर है वहाँ पर अगर समान नागरिक सहिता नहीं होती सबके लिए एक बराबर कानून नहीं होते तो मेन ये रीजन होता है इस सांप्रदाइकता को बढ़ावा देने में इसके अभाव में सांप्रदाइकता को बढ़ावा मिलता है नेक्स तम बात करेंगे राजनीती और सांप्रदाइक तत्व राजनीती से सांप्रदाईक जो तत्व होते हैं उन्हें दूर किये जाने की बहुत ज्यादा आवशक्ता होती है क्योंकि ऐसा ना होने पर जो भी सांप्रदाई होता है उस पर प्रेशर ग्रुप बन जाता है मतलब कि राजनीती होती है पर्टिकुलर धर्म पर्टिकुलर एक कोई पार्टी है उस पर प्रेशर गुप हो जाएगा कि अगर यह पर्टिकुलर संप्रदाय का उस पर दवाब आ जाएगा और लोकतांत्रिक राज में इस दवाब का सामना ना कर पाने की कारण राजनिती को बहुत ज़्यादा नुपसान उठाना पड़ सकता है हमारे जो सम्विधान है उसको बहुत ज़्यादा नुपसान उठाना पड़ सकता है next हम बात करेंगे बहुत ही important topic जो अल्पकालिक सुझाव में भी हमने देखा था लेकिन वो at a time हम क्या कर सकते है वहाँ देखा था और यहाँ पर हम देखेंगे long term में हम लोग क्या सुझाव यहाँ पर use कर सकते हैं तो police और प्रशाशन का प्रसिक्षन इस समस्या से निपटने के लिए police और प्रशाशन को विसेश रूप से प्रसिक्षन दिया जाना चाहिए और भेडभाव जो करते हैं police कर्मी और प्रशाशन के अधिकारी उनको लोगों को चिंधित कर उन लोगों को पहचान कर उनके विरुप्त सक्त कारिवाई की जानी चाहिए जो लोग इस कारी में भागीदारी देते हैं जो अवांचनिय तत्व होता है उनको उनका बचाव करते हैं तो उन लोगों को कड़ी से कड़ी कारिवाई करके उन्हें दंड देना चाहिए तो यह बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है आप लोग अधिकारी बनने जा रहे हैं तो आप लोग उसी हिसाब से सोचे अपने माइंड से बनाएं कि मैं एक ओफिसर हूं और मुझे साम्त्रदाइक्ता को रोकने के लिए क्या-क्या सुझाओ मैं दे सकता हूं या अपनी साम्त्रदाइक्ता को रोकने के लिए क्या-क्या कदम उठा सकता हूं तो अगर इस साथ से आप अपना माइंड से बनाएंगे तो निश्चेती एक दिन आप सरकारी ओफिसर बनके निकलेंगे क्योंकि आपको अपनी सोच भी उस लेवल तक लेके जानी होगी जिस लेवल त में क्या-क्या कदम उठा सकता हूं तो देखिए जल्द ही आपकी मनजिल दूर नहीं होगी आप जल से जल्द एक ऑफिसर बनके निकलेंगे अपनी सूच को बढ़ाने की आवशकता है बस आपको तो आज हमने बात की साम्प्रदाइक्ता को कम करने की साम्प्रदाइक्ता क कि पनाव को कम करने के लिए जिया उचसे निptथने के लिए सुजाओ हमने देखा अल्पकालिक सुझाओ हमने देखे दीर्कालिक सुझाओ एक्जाम में जैसा कोशिन आता है आप उसी हिसाब से कोशिन करेंगे और सरकार द्वारा किये गए प्रियास वो भी मैंने पहले बता दिये हैं तो जिस हिसाब से कोशिन आएगा ऐस अ ओफिसर आप क्या कदम उठाएंगे तो आप अलकालिक और दीरकालिक दोनों यहां लिखेंगे पर्टिकुलरली हम कोशिन पे भी आएंगे कोशिन भी डिस्कुस करेंगे कि कैसे एक्जाम में आ सकते हैं पहले थोड़ा सा कोर्स यहां कम्प्लीट कर ले हम लोग तो आज मैंने आपको पूरा ये सामप्रदाइक ता टॉपिक खतम करा दी हैं नेक्स्ट हम टॉपिक बात करेंगे यहां पर छेत्रवाद की और छेत्रवाद में काफी सारे सब टॉपिक्स हैं यहां आप देख सकते हैं आशे हम करेंगे छेत्रवाद और प्रिथक राज्य की मांग, छेत्रवाद और अंतर राज्य तनाव, छेत्रवाद और केंद्र राज्य संगष, छेत्रवाद और संग से प्रिथकता, उत्तरदाई कारक कौन-कौन से हैं, छेत्रवाद की इसके परिणाम क्या होते हैं, छेत् तो आप देख सकते हैं एक चोटा सा चेत्रवाद का टॉपिक और इसके 11 पॉइंट्स हो गई यहां पर सब टॉपिक्स में तो ऐसे ही मैं पूरी डिटेल स्टडी आपके सामने लेकर आऊंगे मेरा एम यह नहीं है कि मैं कुछ भी वीडियो बना के चोटी मोटी बस एक वीड तो आप अपने नॉलेज को एंहेंस कर सके उसको बढ़ा सके और अपने एक्जाम में बहुत से अच्छे पॉइंट लिखके आ सके तो आज के लिए बस इतना ही आज में आपको इतना ही कराऊंगी तो प्लीज अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रहें तो अपने ब क्यू थाओँ